कासी की घटना है पुझ गुर्देव ने कान पें बताए एक सद्जन देखाए सवतमिन में जब वैजिक्ट्य अगनिहोत्री उन्ही की घटना वो अगनिहोत्र का ब्रत लेना चाहते थे राज राज इश्वर शास्त्री जी द्राविर वो भी थे उन दिनों पुझ गुर्देव थे पुझ गुर्देव के पास आए तो शुष्क करोगे या अर्द्र पारिभासिक सब्द है क्या अर्द्र तो उन्होंने का शुष्क तो उन्होंने का पूरा फल नहीं मिलेगा राजराईश्वशास्त्री के पास गए निरविकल्प तो निरविकल्प है विकल्प तो विकल्प ही होता है अब क्या हुआ उन्हों ने दोनों की बात मान ली उनसे जागे कोई कासी में कोन हो सकता था ग्रियास्तों में राज राइश्वर शास्त्री जी बिरक्त सन्यासियों में कौन पुझ गुर्देव अब पुझ गुर्देव ने संस्परन सुनाया ब्यारी होते तो समर्थन दे देते उरिया होते समर्थन दे देते असामी होते समर्थन दे देते राजस्थानी जादेशि शिष्टे महराज के सब ने काया गुरु जी का दिमाग खराब हो गया है ये तो अब बली प्रता के समर्थक हो गए कहा कि एक से एक हमारे शिष्ट सब हमारे दुस्मन बन गए गाली तो नहीं दी तो अभी निंदा करने लग गए और हमसे दूर हो गए शास्त को मानोगे तो उसमें फिर क्या है हिमसा अगर उद्देश से है तो शास्त सम्मत यग्य भी पाप है ये सब सीखना चाहिए जैसे कौन सा याग है शे शे नियाग में क्या होता शे नियाग माने बाज जैसे अपने दुस्मन पक्षी पर धपट्टा मार के जट से उसको अपने चंगुन फ जो याग किया जाता है उसका नाम है शेन याग है जटपट शटव पर विजय प्राप्त कर लेने में समर्थ होता है एक संत को मिमामसा का ज्यान नहीं के बराबर रहा होगा प्रभचन में कह दिया कि शेन बाज की बली दी जाती है उसका नाम है शेन याग है अब वो ग्रं अच्छन ग्रंथ का रूप दिया गया होगा, वो लेके आ गए ओम चैतन मेरे पास इसकार्थ क्या है, आपने का आप क्या करें, आप उसके प्रतिया अपमानना हो, यह तो गलत लिखा है, ठीक ही नहीं, तो मैंने यह कहा कि सुनने बाले ने गलत सुन के लिख दिया होगा, ब अपर उद्देश हिंसा है, अंग नहीं, अंग त्वेन हिंसा है या उद्देश्यत त्वेन, अंग त्वेन, शेन याग शास्त सम्मत होने पर भी उद्देश हिंसा है, शत्र मर जाई मेरा, इसलिए अगर शेन याग के बाद ज़िवान प्रायस्चित न कर ले, तो मरने के बार नरक मिलेगा इतर जो है यहां पर अश्मे दादी की बाद चल रही है वहां अंगत्वेन है उद्देश नहीं है क्रतु के अंगत्वेन अगर द्रव्य पशु पशु द्रव्य कह दें या द्रव्य पशु कह दें उलट फेर कर प्रियोग है तो श्रौत याग की क्योंकि या विसा बहुत बड़ा शाहत्रा था पुछ गुर्देव का सब बताया हुआ उनका नाम इसले लेते हैं क्रिश्टा ग्नेता दीवन में नावे क्या